आज का useful tips Diwali special tips है, जिसमें हम पानी में दिए जलाएंगे और बहुत सारे ऐसे टिप्स हैं जो आपके दिवाली में चार चांद लगा देंगे। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं। दिवाली में तो सबके घर में बहुत ज़्यादा बत्ती बनता है, क्योंकि ये त्यौहार ही दिया और बत्ती का है। तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसा ही तरीका लेके आई हूँ जिससे मिनटों में आप बहुत सारी बत्तियाँ बना सकती हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो हमें लेना है रुई और रुई को इस तरीके से लंबाई में कर लेना है। जितना बड़ा आपको बत्ती चाहिए उतना लंबा रुई को कर लें और मोटा भी आप अपने हिसाब से करें। तो ये देखिए मैं इसको ऐसे लंबाई में कर ले रही हूँ और यहाँ पर देखिए मैंने सारे रुई का ऐसे लंबाई में शेप दे दिया है। अब हम लेंगे एक अगरबत्ती। अगरबत्ती के ऊपर जो ये मसाला है ना, इसे हमें निकाल देना है। तो उसके लिए हमें बस उंगली से इस तरीके से क्रश करना है और ये आसानी से निकल जाएगा। वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगेगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसे ही यूजफुल टिप देखने के लिए। तो यहाँ पर देखिए हमने क्रश करके मसाले को निकाल दिया है। अब हम चलिए बत्ती बना लेते हैं। तो बत्ती बनाने के लिए जो हमने कॉटन को ऐसे लंबाई में करके रखा है ना, उसके बीच में हमें इस तरीके से लंबाई में ही ये अगरबत्ती के जो लकड़ी है ना, इसको रखना है। उसके बाद हमें दूसरे हाथ से इस तरीके से आगे के साइड हल्का सा दबाते हुए ऐसे आगे के साइड करना है। ये देखिए ऐसे। और ये देखिए ये लंबी सी बत्ती हमारी बनके तैयार हो गई है। तो आप इससे अपने हिसाब से बड़ा या छोटा बत्ती बना सकती हैं और एकदम झट से बन जाता है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो हम लंबाई में भी बनाकर आपको दिखाते हैं और गोल बत्ती भी मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ, उससे भी बहुत कम टाइम में आप बना लेंगी। तो ये देखिए मैंने दूसरा बत्ती भी बना लिया है। इसी तरीके से हम सारे बत्ती को बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए एकदम आसानी से बन जा रहा है ना। एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको पसंद भी आएगा। तो यहाँ पर हमने देखिए बत्ती को बना लिया है। तो अब इसे हम साइड में रख देते हैं और चलिए अब गोल वाला बत्ती भी बना लेते हैं। तो गोल वाला बत्ती बनाने के लिए कॉटन लेंगे और कॉटन को इस तरीके से हल्का सा फैला लेंगे। ये देखिए ऐसे। अब फैलाने के बाद इसके साइड को एक जगह इकट्ठा करेंगे और जो सेंटर वाला भाग है ना उसको नीचे कर देंगे और जो साइड वाला भाग है सब उसको इस तरीके से उंगली के बीच में लेकर ऐसे घुमाएंगे। तो ये हमारा गोल बत्ती बन के तैयार हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना है, बस साइड को उठाकर इस तरीके से उंगली के बीच में लेकर घुमा देना है। और ये देखिए ये हमारा गोल बत्ती बन गया है।
अब इस बत्ती को हम।
पानी में कैसे जलाएंगे वो भी देख लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं अगला टिप। अगला टिप हमारा इस बॉटल से रिलेटेड है। पहले हम क्या करेंगे कि इस बॉटल में से हमें एक स्क्वायर शेप का टुकड़ा चाहिए प्लास्टिक का। तो उसके लिए मैं इस बॉटल को थोड़ा सा कट करूँगी और स्क्वायर शेप में प्लास्टिक को थोड़ा सा काट कर निकाल लूँगी। मतलब हमें थोड़ा सा प्लास्टिक का टुकड़ा चाहिए जो थोड़ा नरम हो। तो ये जो बॉटल है ना, ये नरम है, तो मैं इसमें से ही काट ले रही हूँ। अगर आपके पास दूसरा कोई प्लास्टिक का सामान हो तो आप उसमें से भी ले सकती हैं। ये देखिए, बस इतना सा हमें प्लास्टिक चाहिए। तो प्लास्टिक को तो हमने काट लिया है। अब हम इसके बीच में यानी सेंटर में होल करेंगे। तो आप कोई भी नोकीली चीज़ को गर्म करके इसमें डाल दें, ये आसानी से होल हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने चाकू को हल्का सा गर्म कर लिया है। अब इससे मैं इसके बीच में होल कर लेती हूँ। बहुत ही आसानी से हो जाएगा क्योंकि बहुत पतला प्लास्टिक है। तो ये देखिए, ये हमने होल कर लिया है। अब जहाँ पर हमने इसमें छेद किया है उसमें हमें ये गोल वाला बत्ती डालना है। हमें इसके लिए गोल बत्ती ही चाहिए, लंबा वाला बत्ती नहीं लेना है। अब गोल वाले बत्ती के ऊपर वाले हिस्से को इसमें डालकर ऐसे खींच देना है। और ये लीजिए, हमने प्लास्टिक में बत्ती को अच्छे से फिट कर दिया है। अब हम लेंगे ये कांच का लालटेन। अगर आपके पास ये वाला लालटेन नहीं है तो आप क्या करें कि इसके जगह पर कांच का ग्लास या फिर कांच का बाउल भी ले सकती हैं। जिसमें आपको दिया जलाना है वो बर्तन आप ले सकती हैं। कांच के बर्तन में थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहे तो इसको डेकोरेट करने के लिए इसके अंदर रंग बिरंगी मोती भी डाल सकती हैं। अब इसमें हम पानी डालेंगे, तो आपको जितना ऊपर तक पानी डालना है उतना डाल दें। तो मैंने ऊपर तक इसमें पानी डाल दिया है, बस थोड़ा सा जगह खाली है तो मैं उसमें डालूँगी तेल। बस दो से तीन चम्मच तेल इसमें डालें, बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें जो बत्ती जलता है ना वो बहुत टाइम तक जलता है। तो आप दो से तीन चम्मच इसमें तेल डाल दें। अब यहाँ पर जो हमने बत्ती बनाया है ना प्लास्टिक में, अब इसके ऊपर भी थोड़ा सा तेल लगाएंगे ताकि बत्ती को जलाने में प्रॉब्लम नहीं हो। जब आप जलाएंगी तो ये फट से जल जाएगा अगर तेल लगा रहेगा तो। तो यहाँ पर हमने बत्ती में तेल लगा दिया है। अब इसे हम इस लालटेन में डाल देंगे। जो हमने प्लास्टिक लगाया है उसकी वजह से ये डूबेगा नहीं। अगर कॉटन को ऐसे हम पानी में डालेंगे तो वो डूब जाएगा, मगर जो प्लास्टिक हमने लगाया है ना उसकी वजह से ये ऊपर ही रहेगा, यानी तैरते रहेगा पानी में।
अब हम बत्ती को जलाकर दिखाते हैं। तो ये हमने बत्ती को जला दिया है, ये देखिए। और यकीन मानिए ये कम से कम चार से पाँच घंटे तक जलेगा, जल्दी से बुझेगा भी नहीं और देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। जब तक इसमें तेल रहेगा तब तक ये जलेगा। आप चाहे तो आपको लगे कि इसमें का तेल अभी ख़त्म हो रहा है तो आप इसमें वापस से तेल डाल सकती हैं। तो इस दिवाली में आप इस तरीके से पानी में दिया ज़रूर जलाएं, आपको पसंद भी आएगा और बहुत ही सुंदर लगता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला टिप मेरा फेविकॉल के बॉटल से लेकर है। फेविकॉल का जो बॉटल रहता है हम इसे फेंक देते हैं, मगर इसे फेंके नहीं, इसका बहुत ही अच्छे से हम इस्तेमाल करेंगे और दिवाली में तो इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो बॉटल को अच्छे से धोकर सुखा लें और सुखाने के बाद मैंने इसमें ये रंगोली वाला पाउडर डाल दिया है। मैंने पहले से ही उसमें फिल करके रखा है, तो मैं आपको उसमें फिल करके नहीं दिखाऊंगी क्योंकि फिल करना तो सबको आएगा, है ना। तो चलिए अब हम इससे रंगोली बना लेते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनता है और ख़ास बात यह है कि दिवाली में आपका टाइम भी बचेगा रंगोली बनाने में, यानी बहुत ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगेगा रंगोली को बनाने में अगर इसके थ्रू बनाएंगी तो। अगर इसमें से रंगोली पाउडर अच्छे से नहीं निकले तो आप इसके ऊपर वाले हिस्से को थोड़ा सा कट कर दे कैंची से, एकदम अच्छे से निकलेगा। अब एक लकड़ी की हेल्प से इस तरीके से इसको मिला देंगे तो ये एक ब्यूटीफुल फ्लावर बन के तैयार हो जाएगा। तो है ना कमाल का आइडिया। तो चलिए फटाफट से नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला टिप मेरा कैंडल से रिलेटेड है। दिवाली के त्यौहार में हम दिए तो जलाते ही हैं, मगर साथ-साथ हम कैंडल का भी इस्तेमाल करते हैं। मगर जो कैंडल होता है ना, वो सब कैंडल पूरा नहीं जलता है, कुछ हवा की वजह से बुझ जाता है तो कुछ बच्चे बुझा देते हैं, तो ये ऐसे ही पड़े रह जाते हैं। तो इसे मगर ऐसे ही रखेंगे कहीं ना तो ये टूट जाते हैं। तो मैं इसे रखने का आपको बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगी। तो उसके लिए हमें लेना है ये बच्चे का खिलौना, जिसमें बबल आता है ना, वही वाला खिलौना हमें लेना है। जब ये ख़त्म हो जाए तो इसके बॉटल को अच्छे से धो लें। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये दूसरा बॉटल लिया है, इसमें हमने अच्छे से धोकर इसको इसमें ऊपर वाले हिस्से को कट कर दिया है। अब इसमें मैं कैंडल को रख दूंगी। तो जितना कैंडल इसके अंदर आ जाए उतना कैंडल इसमें रख दें। तो दो से तीन कैंडल इसमें आ जाएगा अगर आधा आधा जला है तो। अब इसका कैप बंद करेंगे। अब इसे आप कहीं पर भी रखिए, ये टूटेगा नहीं। वीडियो यूजफुल लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आई हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा।